हरियाणा और जम्मू कश्मीर के चुनाव के परिणाम आ चुके हैं, लेकिन अब निगाहें महाराष्ट्र और झारखंड की तरफ हैं। झारखंड में राजस्थान की एक पार्टी भी इस बार चुनाव लड़ने की कवायद में है और उस पार्टी के नेता राजकुमार रोत बांसवाड़ा से सांसद हमारे साथ हैं। आपके आने वाले कुछ दिन झारखंड में बीतने वाले हैं। क्या भारत आदिवासी पार्टी झारखंड में इस बार का विधानसभा चुनाव लड़ रही है?
आपके मद, आ, आपके चैनल के माध्यम से झारखंड के साथियों को मेरी ओर से सेवा जोहार। अवश्य पूरे देश की निगाह है झारखंड और महाराष्ट्र पे है। झारखंड के अंदर हमारी पार्टी लगभग लंबे समय से काम कर रही है, हमारे सामाजिक संगठन भी लंबे समय से काम कर रहे थे और इस बार भारत आदिवासी पार्टी झारखंड के अंदर जोरदार तरीके से एंट्री मारेगी और हमें उम्मीद है कि हमें सफलता मिलेगी पहली बार में ही।
अभी कितनी सीटों पर लड़ने की योजना है आपकी?
बाकी जो प्रदेश कार्यकारिणी हम लोगों ने बना रखी है और हमारी एक राष्ट्रीय कार्यकारिणी की कोर कमेटी है, अभी तक ये डिसाइड हुआ है कि हम बेसिक सीटों पे ही लड़ेंगे, ज़्यादा सीटों पे हम चुनाव नहीं लड़ेंगे और जिन सीटों पे लड़ेंगे वो जोरदार तरीके से लड़ेंगे और उसको परिणाम में कन्वर्ट कराएंगे।
परिणाम में कन्वर्ट कराएंगे। राजस्थान में भी उपचुनाव होने हैं, सात ऐसी सीटें हैं जहां पर उपचुनाव होंगे और उसमें चौरासी की सीट जिसको छोड़ करके आप सांसद बने हैं वह भी है, सलूम्बर की सीट भी है, बाकी सीटें भी हैं। इसमें क्या कुछ आपकी भारत आदिवासी पार्टी की योजना है इन सीटों को लेकर?
देखो, जब सरकार सत्ता में कोई पार्टी होती है और पार्टी होती है उस दौरान अगर उपचुनाव होते हैं तो बड़ा डिफिकल्ट रहता है कि वो सत्ता सत्ताधारी पार्टी के पक्ष में मतदाता भी सोचता है और एक पूरा मतलब तंत्र लगा लेते हैं। लेकिन इस बार जो सरकार सत्ता में है और उपचुनाव है तो एक मतलब कहते हैं नॉर्मली तरीके से जो रहता है वो नहीं है, बिल्कुल विपरीत है। सरकार वो शानदार, जनता वो शानदार तरीके से जवाब देने को तैयार बैठी है। बस चुनाव आयोग जल्दी अपने डेट डिक्लेयर कर ले, चुनाव हो जाए, राजस्थान की सातों सीटों पे जनता जोरदार तरीके से जवाब देने के लिए तैयार है। ये जवाब ये रहेगा कि इन आठ नौ महीनों के अंदर सरकार असफल रही है। सरकार आ, किसी भी मामले में न तो युवाओं को मतलब राजी कर पाई है, न बड़े बुजुर्गों को, न एम्प्लॉइयों को। और एक चीज देखिए कि जो नॉर्मली जो योजना चली आ रही है सेंट्रल और स्टेट की, उस योजना को धरातल पे इम्प्लीमेंट भी नहीं कर पा रही है। तो विशेषकर आपने कहा चौरासी और सलूम्बर का, चौरासी की जनता ने मुझे दो बार विधायक बना बहुत शानदार वोटों से, और अब बांसवाड़ा डूंगरपुर की जनता ने मुझे सांसद बनाया। जनता ने जब मुझे सांसद के लिए चुनाव के लिए भेजा तब उन्होंने मेरे से प्रॉमिस किया है कि हम कोई भी उम्मीदवार आएगा भारत आदिवासी पार्टी से ही जीतेगा। वर्तमान में भजनलाल जी की सरकार है, भजनलाल जी ने काफ़ी बार वहाँ पर मीटिंगें की है, लेकिन एक गंदी जो राजनीतिक हो रही है पिछली बार मुख्यमंत्री जी आए थे, एक मुख्यमंत्री जी कह, कह के गए कि चौरासी सीट पे और सलूम्बर सीट पे और पूरे जिले में विशेषकर जहां प्रभावित करते हैं वहां पर जितने आदिवासी अधिकारी उनको हटा दो, और उन्हें हटा दिए, सारे के सारे आदिवासी अधिकारी हटा दिए। अब उनका कॉमन सेंस होना चाहिए कि आदिवासी अधिकारी को हटाने की बात कर रहे हैं और दूसरी ओर आदिवासी के वोट की बात कर रहे हैं, तो जनता समझदार है और जवाब देने के लिए तैयार है।
नहीं, लेकिन लेकिन टीएसपी क्षेत्र में तो कोटा रिजर्व है, वहां से आदिवासी अधिकारियों को कैसे हटाया जा सकता है? हालांकि ये तो आपका आरोप है, लेकिन उनको कैसे किया जा सकता है?
देखो, आप चौरासी विधानसभा का देखेंगे, जितने जो तहसीलदार हैं, जितने नायब तहसीलदार हैं, थानेदार देखेंगे, बीसीएमएचओ देखेंगे, जितने जो की पोस्ट वाले अधिकारी हैं उन सारे अधिकारियों को हटवा लिया गया पूरे जिले में। एसटी समुदाय के एसटी बाहुल्य क्षेत्र है, इसके बाद एससी समुदाय का आता है, लेकिन वहां पर एसटी एससी भले वो हमारी पार्टी का नहीं है, जो आदिवासी अधिकारी उस इलाके में ऐसी भाजपा ने, भाजपा के नेताओं ने ऐसा माहौल बना रखा है कि जो आदिवासी अधिकारी अगर समाज हित या एजुकेशन की बात करता है तो इसको सीधा कहते हैं ये तो बाप का है। मतलब सिंपल सा एक फंडा उन्होंने सेट कर रखा है कि जो आदिवासी अधिकारी अपनी कम्युनिटी की बात करने लगा, एजुकेशन की बात करने लगा, युवाओं के मोटिवेशन की बात करने लगा, उसको हटा रहे हैं और पूरा जिले के अंदर आदिवासी अधिकारी को नजरअंदाज कर दिया है वर्तमान सरकार ने।
और हमने देखा है कि चुनाव तो अभी चुनाव की तारीखों का ऐलान भी नहीं हुआ है, लेकिन कन्फ्लिक्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। कई बार सोशल मीडिया पर धमकी मिलती है, कई बार हमले की खबरें आती हैं। आपको क्या लग रहा है कि उस पूरे इलाके में, दक्षिण राजस्थान में ऐसा क्यों हो रहा है?
देखो, भाजपा के लोगों को ये लग रहा है, एक माहौल बना रखा है इसमें, हालांकि मीडिया का भी सहारा दे लेते हैं और मीडिया को गलत फीडबैक भी देते हैं कि माहौल बिगड़ चुका है। अब पहली बार आदिवासी समुदाय अपने हक अधिकार की बात कर रहा है, संवैधानिक दायरे में रह के बात कर रहा है, अपने इतिहास की बात कर रहा है, अपने कल्चर की बात कर रहा है। तो भाजपा को ऐसा क्यों लग रहा है माहौल खराब हो रहा है? भाई जिस दिन आदिवासी समुदाय अपने अधिकार, अपने कल्चर, अपने इतिहास की बात नहीं कर रहा था, आपको अच्छा लग रहा था, अब ये प्रयास कर रहा है। एक भाजपा ने ट्रेड चला रखा है कि आदिवासी को इतिहास खत्म करने की। ताजा उदाहरण है हमारे मानगढ़ का जो इतिहास है उसको पाठ्यक्रम से हटाने के लिए मन्नालाल जी रावत कह रहे हैं। टीएडी मंत्री राणा पूजा भील को बिल नहीं मान रहे, कोई और मानने के लिए बयानबाजी कर रहे हैं। तो भाजपा ने पता नहीं किस मानसिकता से, आदिवासी विरोधी जो मानसिकता से काम कर रही है, तो आदिवासी समुदाय ही नहीं अन्य समुदायों को भी लग रहा है, वहां उस इलाके में रहने वाले अन्य समुदायों को भी लग रहा है कि भाजपा विकास की बात नहीं करके, रोजगार की बात नहीं करके, सिर्फ ऐतिहासिक स्थलों को और ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को छेड़ना और धर्म की राजनीति करने पे तुली हुई है।
अब मानगढ़ को लेके उन्होंने कहा है कि ये कहना गलत है कि वहाँ पे भील प्रदेश की बात हो रही थी, वहाँ पर वो लोग जो अपना धार्मिक आयोजन है वह कर रहे थे। आपकी आपत्ति क्या है इस बात को लेकर?
देखो, आपत्ति ये है, देश की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पे देखा जाए, अंग्रेजों ने किसी भी इलाके में भक्ति करने पे या भक्ति करने पे किसी इलाके में किसी का नरसंहार पंद्रह सौ आदिवासी नहीं मारे।
एक ये बात कहना कि आदिवासी समुदाय भक्ति आंदोलन कर रहा था और इसलिए गोलियां चलाई, कहां तक उचित थे? स्पष्ट है कि वो बिलराज कायम करने की, जब गोविंद गुरु महाराज को नवंबर 2013 के अंदर जब मानगढ़ नरसंहार हुआ, अंग्रेजों ने गिरफ्तार किया, गुजरात के अंदर कोर्ट थी, उस कोर्ट में पेश किया, जज ने जजमेंट दिया है, सरकारी वकील ने कहा है कि ये अलग से बिलराज कायम करने की, उन पर राजद्रोह का मुकदमा लगा। राजद्रोह का मुकदमा कब लगेगा? जब राज के विरोध में काम करेगा। तो अंग्रेजी शासन व्यवस्था चल रही थी, उनके विरोध में उन्होंने कहा था कि अलग बिल प्रांत बनाए, तो उनका जजमेंट आया हुआ है कोर्ट का कि ये गोविंद गुरु महाराज अलग बिल प्रांत की मांग कर रहे थे, इसलिए उन पर राजद्रोह का मुकदमा चलाया जाए। इसके बाद मन्नालाल जी अभी पैदा हुए, मन्नालाल जी पैदा ही नहीं हुए थे उस समय से कई नेताओं ने इसके बारे में कहा हुआ है। हम ज्यादा नहीं जाएंगे, सीधा उनको ये कहेंगे टीएडी मंत्री पूर्व नंदलाल जी मीणा, उन्होंने कहा था कि बिल प्रदेश बनना चाहिए, अगर सरकार में मैं गिरवी नहीं हूं, इस्तीफा देना पड़े तो मैं इस्तीफा दे दूंगा, लेकिन बिल प्रदेश बनना चाहिए। महाराष्ट्र के लोगों ने बोला है, नेताओं ने बोला है, कांतिलाल जी भूरिया, दिलीप सिंह भूरिया बड़े लीडर थे मध्य प्रदेश के, उन्होंने बिलराज की मांग की है। पूर्व सांसद, पूर्व विधायक गुजरात के अंदर अभी दो से तीन विधायक बिलराज की मांग कर रहे हैं। तो ये डिमांड बीएपी अकेले की नहीं है, ये डिमांड लेटेस्ट नहीं है, डिमांड गोविंद गुरु महाराज के आंदोलन से लगा के आज तक है।
एक मुद्दा जो है अभी राजस्थान में बहुत गर्म है, उसको लेकर के आपकी राय जानना चाहूँगा कि SI Bharti Parikcha जो 2021 में हुई उसको लेकर के, क्योंकि लगातार नए खुलासे भी हो रहे हैं, कई गिरफ्तारियां हो रही हैं, युवाओं का एक धड़ा है कह रहा है कि भर्ती जो है वो रद्द होनी चाहिए। एक धड़ा जो ट्रेनी एसआई का है वो अभी जाकर के मंत्रियों से मिल रहा है, कह रहा है कि हमने मेहनत से परीक्षा दी, पास किया हमने, हमारी नौकरी बची रहनी चाहिए। राजकुमार रोत क्या सोचते हैं, उनकी राय क्या है?
इस मामले में आ, मैं स्पष्ट करना चाहूंगा कि एक तो जो भर्तियां हुई, भर्ती में शिड्यूल एरिया, टीएसपी एरिया की शिड्यूल एरिया की अलग से भर्ती हुई, मतलब उसमें अलग से पद क्रिएट हुए। एक ये क्लियर हो रहा है कि शिड्यूल एरिया का फर्जी जो अभ्यर्थी पाए गए हैं उसमें शिड्यूल एरिया का एक सिंगल अभ्यर्थी भी नहीं पाया गया अभी तक, ठीक है। और मुझे जहां तक उम्मीद है कि शिड्यूल एरिया का जो अभ्यर्थी है रात दिन मेहनत करके अपनी मेहनत से किसी भी कंपटीशन एग्जाम को पास करता है। तो ऐसा ही भर्ती में शिड्यूल एरिया का एक सिंगल बच्चा भी नहीं प्राप्त नहीं पाया गया है। तो मेरा ये कहना है कि शिड्यूल एरिया के जो पद थे उनको ज्वाइनिंग दी जाए। इस इलाके का अगर इशू चल रहा है, अगर ज़्यादा ही गलत लग रहा है, या वेरीफाई वेरीफाई कर ले कि कितने लोग फर्जी तरीके से एग्जाम दिया है, उनको अलग कर ले, उनको पद हटा ले, और बाकी जो मेहनत से लगे उनको ज्वाइनिंग दे देनी चाहिए।
यानी आप कह रहे हैं कि पूरी भर्ती तो रद्द नहीं होनी चाहिए।
देखो, पूरी भर्ती में बहुत सारे लोग, मेरे मेरे इलाके की बात करूँ, शेड्यूल एरिया के अलग से पद थे, उन पदों पे उन उन जो ज्वाइनिंग हुई है, जो लड़कों को ट्रेनिंग में है, इनमें से एक सिंगल लड़का अभी तक फर्जी एग्जाम से पास हुआ नहीं पाया गया। और मेरा जहाँ तक मानना एक भी पाया भी नहीं जाएगा, क्योंकि हमारा इलाके के लोग मेहनत से लगने वाले लोग हैं, इस तरह से इस तरह से हरकतों में बहुत कम इन्वॉल्व रहते हैं।
आ, नहीं, ये अच्छी बात है कि आप कह रहे हैं कि मेहनत से लगते हैं और अभी तक SI भर्ती परीक्षा में आप कह रहे हैं उस तरह के मामले सामने नहीं आए हैं, लेकिन इसको इस तरह से डिवाइड करके देखना तो बहुत सही नहीं होगा कि पीटीआई भर्ती परीक्षा में बांसवाड़ा में लगातार नहीं खुलासे हो रहे हैं।
नहीं, बिल्कुल पीटीआई भर्ती जो मामला हुआ उसमें एक चीज सामने आई, फर्जी डिग्रियां।
लालच में आके कुछ लोग फर्जी डिग्री लाए। सेकंड चीज, हमारे वहाँ जालोर के एक टीचर लगे हुए थे, उस टीचर ने सबको ये सजेशन दिया और सारी जो गड़ी कड़ी निकली जालोर से निकली, तो उस भाई साहब ने कुछ लोगों को तैयार करके जो फर्जी तरीके से लगाने का काम किया वो गलत हुआ है। उस पर हमने भी कहा, कार्रवाई हुई, लेकिन इसमें भी ध्यान रखना पड़ेगा कि उसमें कुछ लोगों को छटनी करके अलग रख दिया, पहुंच वाले लोग थे उनको उजागर नहीं किया, और जो बेचारे, उनको बेचारा तो नहीं कहे, गलत ही है वो, गलत तो गलत ही होता है, लेकिन कुछों को किया क्लियर और कुछों को छुपा दिया गया है। तो उस पर भी सरकार को कहना चाहेंगे कि आप कार्रवाई कर लो, निष्पक्ष करो, वो भाजपा का है, कांग्रेस का है, BJP का है या किसका है वो नहीं देखना है, गलत है तो गलत है, उस पर निष्पक्ष कार्रवाई करनी चाहिए। पिटाई वाला और आप सेकंड ग्रेड थर्ड ग्रेड वाला जो बताया हमारे शेड्यूल एरिया में, तो इसमें आपके चैनल के माध्यम से सरकार से कहना चाहूंगा कि जो भेदभाव तरीके से कुछ कार्रवाई हुई है उस कार्रवाई को आप नए सिरे से वापस करें और निष्पक्ष करके जितने जो दोषी हैं उन पर कार्रवाई करें।
तो दोषियों पर कार्रवाई की मांग है पेपर लीक और डमी कैंडिडेट के साथ साथ फर्जी डिग्री के मामले में। और अब न सिर्फ राजस्थान बल्कि मध्य प्रदेश में तो विधायक इनके जीत ही चुके हैं, झारखंड की ओर भी पांव फैलाने की कोशिश है। देखना होगा कि वहां जब परिणाम आते हैं तो भारत आदिवासी पार्टी कितनी ज्यादा सफल हो पाती है। जयपुर से कैमरा सहयोगी सुशील कुमार के साथ सोमू आनंद, एनडीटीवी।